Hello friends, welcome to Rahul Sisodiya Academy. देखिए K V S P R T की जो आंसर की आ चुकी है वो आपने सभी ने मैच कर ली होगी, और जो आंसर की आपने मैच की है और हमने स्टूडेंटों के डाटा के आधार पर काफ़ी अधिक एनालिसिस करने के बाद में कट ऑफ के निष्कर्ष पर पहुँचे हम। देखिए आंसर की के बाद में कट ऑफ है उसका एनालिसिस हमने किया है, उस बेस पर देखिए सबसे पहले हम देखते हैं पोस्ट कितनी रही थी इसमें। देखिए पोस्ट कितनी है आपकी, छः हज़ार चार सौ चौदह पोस्ट थी। देखिए इंटरव्यू के लिए कॉल, क्योंकि यहाँ पे ये बात आपको एक ध्यान रखनी है, यहाँ पे जो आपकी भर्ती प्रक्रिया है वो आपके टू स्टेप में है। पहले आपके इंटरव्यू के लिए कॉल आएगी तो उसके लिए लगभग तीन गुने स्टूडेंट आपके बुलाए जाएंगे। तो छः हज़ार चार सौ चौदह का जब हम थ्री से मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो स्टूडेंटों की संख्या निकल के आती है आपकी उन्नीस हज़ार दो सौ बयालीस। ये जो लगभग है, क्योंकि देखिए लास्ट जो कट ऑफ रहती है लास्ट पॉइंट तक, तो वहाँ पर काफ़ी अधिक स्टूडेंट मिलते हैं, तो लगभग तीन गुना बोलते हैं, लगभग बीस हज़ार स्टूडेंट के समथिंग बीस हज़ार स्टूडेंट के समथिंग आपके इंटरव्यू के लिए कॉल किए जाएंगे। देखिए जो कट ऑफ है वो कट ऑफ हम आपको इंटरव्यू के लिए बताएंगे, क्योंकि इंटरव्यू के लिए जो कॉल आएगा उसके लिए हम आपको कट ऑफ बताएंगे। जो फाइनल कट ऑफ है वो आपका रिटन टेस्ट प्लस इंटरव्यू, इन दोनों को मिलाकर फाइनल कट ऑफ बनेगी। देखिए देखिए पहले तो आप वीडियो को अंत तक देखें, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। देखिए यहाँ पे जो हम कट ऑफ बताएंगे वो आपके रिटन टेस्ट की बता रहे हैं अभी। जो इंटरव्यू के लिए कट ऑफ लगेगी, इंटरव्यू के बाद में जो कट ऑफ लगेगी, इंटरव्यू का बहुत बड़ा रोल है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। एक वीडियो हमारा आएगा उसमें हम आपको बताएंगे कि इंटरव्यू आपको किस प्रकार से इफेक्टेड कर सकता है। जिस स्टूडेंट के एक सौ चालीस मार्क्स हैं और जिस स्टूडेंट के एक सौ पच्चीस मार्क्स हैं, एक सौ पच्चीस वाला स्टूडेंट भी सिलेक्शन ले जाएगा, एक सौ चालीस वाला स्टूडेंट सिलेक्शन ले जाने से रह भी सकता है। तो पहले हम आपको यहाँ पे रिटन टेस्ट की कट ऑफ बता रहे हैं, जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम आपको इंटरव्यू जो डेमो क्लासेस होनी है उसे किस प्रकार इफेक्टेड हो सकते हैं स्टूडेंट, वो हम आपको बता देंगे। इसलिए आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए तो देखते हैं फिर कट ऑफ। देखिए जो कट ऑफ है वो रॉ मार्क्स के आधार पर हम बता रहे हैं, क्योंकि सभी स्टूडेंटों को अभी अपने रॉ मार्क्स पता है, नॉर्मलाइज्ड मार्क्स कितने होंगे वो किसी भी स्टूडेंट को नहीं पता है। तो जो रिटन टेस्ट था हमारा जो हुआ है वो एक सौ अस्सी मार्क्स का था, एक सौ अस्सी क्वेश्चन आए थे। तो इसमें जो जनरल की कट ऑफ हमने एनालिसिस किया है उस आधार पर और पेपर का लेवल है उस हिसाब से जनरल की कट ऑफ आपकी एक सौ अट्ठाईस से एक सौ बत्तीस मार्क्स इस रेंज में अगर आपके बनने हैं तो आप इंटरव्यू के लिए जनरल के अकॉर्डिंग अपने आप को सेफ मान सकते हैं, आपके लिए इंटरव्यू का कॉल आना चाहिए। ओ बी सी की कट ऑफ की बात करें तो ओ बी सी की कट ऑफ अगर आपके एक सौ छब्बीस से एक सौ तीस इस रेंज में अगर आपका स्कोर बनना है, रॉ मार्क्स बनने हैं, तो आप ओ बी सी से अपने आप को सेफ मान सकते हैं। अच्छा, बात करें हम ई डब्ल्यू एस की, तो ई डब्ल्यू एस के लिए अगर आपका स्कोर रॉ मार्क्स एक सौ चौबीस से एक सौ अट्ठाईस इस रेंज में बनना है, इससे ऊपर वाले तो अपने आप को सेफ समझें हंड्रेड परसेंट। अगर इस रेंज में एक सौ चौबीस से एक सौ अट्ठाईस क्रॉस कर रहे हो आप, तो आप भी इंटरव्यू के लिए सेफ हो।
बात करें हम एस सी की, तो एस सी के स्कोर अगर आपका एक सौ अठारह से एक सौ बीस बनना है तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं इंटरव्यू के लिए। बात करें एस टी की, तो एस टी का स्कोर एक सौ पंद्रह से अगर एक सौ सत्रह बनना है स्टूडेंट का, एस टी वालों का, तो अपने आप को इंटरव्यू के लिए सेफ मान सकते हैं। देखिए अपने नोट में यहाँ पे क्लियर किया आपका, जो हमने कट ऑफ बताई वो रॉ मार्क्स के आधार पर बताई है। अच्छा, नॉर्मलाइजेशन होना है, इसका कितना रोल रहना है इस एग्जाम में। देखिए जो शिफ्टों को हमने एनालिसिस किया उस आधार पर देखा ज़्यादा अंतर तो नहीं है, जो शिफ्टों में ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन हाँ नॉर्मलाइजेशन में आपका पाँच से छः क्वेश्चन का नॉर्मलाइजेशन होने का चांस है। यानी कहने का मतलब है पाँच से छः मार्क्स किसी भी स्टूडेंट के बढ़ भी सकते हैं और किसी स्टूडेंट के घट भी सकते हैं। ऐसा नहीं है इसमें कि दस बीस मार्क्स का अंतर आ जाएगा, ऐसा तो नहीं लगता है, लेकिन पाँच से छः क्वेश्चन घटने या बढ़ने के चांस हैं। तो देखिए अगर जैसे स्टूडेंट है, जनरल की बात कर लेते हैं हम, अगर ये एक सौ अट्ठाईस वाला है, अगर इसके बाय the way, क्योंकि शिफ्टों के अकॉर्डिंग किसकी शिफ्ट हार्ड रही है किसकी शिफ्ट ईजी रही है, एक सौ अट्ठाईस वाला अगर उसकी हार्ड शिफ्ट रही है, अगर पाँच से छः क्वेश्चन बढ़ते हैं तो वो एक सौ चौंतीस पे पहुंच जाएगा, एक सौ तैंतीस चौंतीस पर। और अगर बात करें हम कोई स्टूडेंट एक सौ पैंतीस वाला है, अगर उसकी शिफ्ट आसान रही है तो नॉर्मलाइजेशन अगर उसके चार या पाँच मार्क्स घट जाते हैं या दो तीन मार्क्स घट जाते हैं तो वो एक सौ तीस बत्तीस पर आ जाएगा, जबकि एक सौ अट्ठाईस वाला एक सौ चौंतीस पैंतीस पर पहुंच जाएगा। तो इसीलिए आपसे बोला जा रहा है अगर किसी भी स्टूडेंट के एक सौ अट्ठाईस ना मान के चला, अगर जनरल के आपके एक सौ पच्चीस क्रॉस हो रहे हैं तो आप अपने इंटरव्यू और डेमो क्लासेस की तैयारी जारी रखें बढ़िया तरीके से, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में दो चार नंबर घटना बढ़ना कोई बड़ी बात नहीं है। तो अगर आपके दो चार नंबर बढ़ते हैं और किसी भी स्टूडेंट के घटते हैं तो आप वहीं पर आ जाएंगे। तो इसलिए आप इंटरव्यू प्लस डेमो क्लासेस की तैयारी जारी रखें। O B C, E W S, S C की जो कट ऑफ बताई उसमें भी अगर आपके एक दो कम मार्क्स बन रहे हैं तो नॉर्मलाइजेशन में आपको वो इफेक्टेड करेगा, तो इसलिए आप तैयारी को जारी रखें। और देखिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इंटरव्यू प्लस डेमो की तैयारी आपको इस चैनल से कराई जाएगी। और इंटरव्यू प्लस डेमो किस प्रकार से स्टूडेंट को इफेक्टेड करेगा, एक सौ पच्चीस वाले का भी सिलेक्शन करा देगा, जबकि एक सौ पैंतीस और एक सौ चालीस वाला स्टूडेंट भी रह सकता है। इसके लिए हम आपको जल्दी नेक्स्ट वीडियो लाएंगे, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद।